हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि जेपीएससी प्रारंभिक परीक्षा संपन्न हो गया है और आपके मन में काफ़ी उत्सुकता होगी कि आपके कितने नंबर बन रहे हैं, कितने नंबर आ रहे हैं, उसको जानना। उसके लिए काफ़ी यूट्यूब चैनल द्वारा आंसर की अपलोड किए गए हैं। हमने देखा कि अच्छे अच्छे यूट्यूब चैनलों द्वारा जो आंसर की अपलोड किए गए उसमें बहुत से प्रश्न गलत हैं, बहुत से प्रश्न गलत है, जिससे कि हमको महसूस हुआ कि हम आपके लिए ऐसा आंसर की लाए लाएँ जिसमें कि प्रश्न के आंसर सटीक और सही बताए गए हों। तो आपको यह वीडियो देखना चाहिए, आप आंसर मिलाइए। यहाँ पे आपको सभी प्रश्नों के आंसर सटीक और सही बताए गए हैं। तो हम चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। एक एक करके आप प्रश्नों को मिलाइए और हमको बताइए, अंत में बताइए कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं, जिससे कि हम आकलन लगा सकें कि कट ऑफ का मार्क्स कितने रेंज तक वेरी करेगा, कट ऑफ का मार्क्स कितने रेंज तक वेरी करेगा, जिससे कि आपको अनुमानित हो कि कट ऑफ कितना जा सकता है। उसके लिए हम कट ऑफ के लिए हम अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे, इस वीडियो में हम आंसर की को डिस्कस करेंगे। तो चलिए एक करके प्रश्नों को मिलाते हैं। पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन लेटराइट मिट्टी के संदर्भ में सत्य है? लेटराइट सॉइल के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे लेटराइट मिट्टी उच्च ताप और भारी वर्षा वाले क्षेत्र में विकसित होती है। यहाँ पे बोल रहा जा रहा है कि लेटराइट मिट्टी उच्च ताप और भारी वर्षा वाले, यानी कि हाई टेम्परेचर और हैवी रेनफॉल में डेवलप करती है लेटराइट सॉइल, तो यह सही है। लेटराइट सॉइल हाई टेम्परेचर और हैवी रेनफॉल में डेवलप करती है। सेकेंड ऑप्शन दिया गया कि laterite soil is rich in humus. Laterite soil is rich in humus मतलब कि ह्यूमस समृद्ध होती है, जैविक समृद्ध होती है, तो नहीं, लेटराइट सॉइल में जैविक समृद्ध नहीं होती, कम पाई जाती है, इसलिए ऑप्शन टू गलत है। तो आप देख सकते हैं आपके सामने चार ऑप्शन है, ए बी सी, केवल वन सत्य, केवल टू सत्य। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? ए, केवल वन सत्य है। इसमें केवल वन स्टेटमेंट सही है, सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है। तो फर्स्ट का आंसर आपको पता चल गया सटीक तरीके से। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से किस क्षेत्र में जल का उपयोग भारत में सर्वाधिक होता है? यह प्रश्न पूछा गया है, निम्न में से किस क्षेत्र में जल का उपयोग भारत में सर्वाधिक होता है? तो औद्योगिक क्षेत्र दिया गया था, कृषि क्षेत्र दिया गया था, घरेलू क्षेत्र दिया गया था, खनन क्षेत्र दिया गया था। काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन हुआ कृषि क्षेत्र और घरेलू क्षेत्र में, तो काफ़ी बच्चों ने कन्फ्यूजन देखा, पर आपको बता दें कि इसमें काफ़ी सर्वे भी आ चुके हैं। कृषि क्षेत्र इसका राइट आंसर होगा। कृषि क्षेत्र में जल का उपयोग भारत में सर्वाधिक होता है। कृषि क्षेत्र में जल का उपयोग भारत में सर्वाधिक होता है, तो सेकंड का आंसर टू हो जाएगा बी, कृषि क्षेत्र। आपके प्रश्नों में अगर आपका ए सीरीज नहीं रहा होगा तो आपके प्रश्नों में ऑप्शन अरेंजमेंट अलग होगा और क्वेश्चन का संख्या भी अलग होगी, तो आप प्रश्नों के सहायता से अपना आंसर मिला सकते हैं। सभी में समान प्रश्न है, एक प्रश्न है, बस अरेंजमेंट का डिफरेंट है, ठीक है।
अगला प्रश्न था, भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार किस भारतीय राज्य में ऋणात्मक जनसंख्या वृद्धि दर्ज दर्ज की गई? मतलब नेगेटिव पॉपुलेशन ग्रोथ दर्ज किया गया अकॉर्डिंग टू 2011 पॉपुलेशन सेंसस। तो 2011 जनगणना के अनुसार नेगेटिव पॉपुलेशन ग्रोथ किस राज्य में दर्ज किया गया, यह आपसे पूछा गया था। तो आपको बता दें कि इसका राइट आंसर होगा बी, नागालैंड। जो नागालैंड स्टेट है वहाँ पे नेगेटिव पॉपुलेशन ग्रोथ दर्ज किया गया था। तो थर्ड का आंसर हो जाएगा बी, नागालैंड। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार, भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार निम्न में से किस भारतीय राज्य में नगरों की संख्या सर्वाधिक है? सेंसस से दो प्रश्न पूछ लिया गया है, देखते हैं। 2011 का जो जनगणना है वह आपके लिए महत्वपूर्ण साबित हो गया, उससे तो दो प्रश्न पूछे जा चुके हैं, दो प्रश्न पूछे गए तो कोई काफ़ी महत्वपूर्ण हो गया। तो इसका प्रश्न का जवाब देना है कि भारतीय जनगणना 2011 के अनुसार निम्न में से किस भारतीय राज्य में नगरों की संख्या सर्वाधिक है। काफ़ी डीपली क्वेश्चन पूछ दिया सेंसस से। तो नगरों की संख्या सर्वाधिक है, तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा सी, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक नगरों की संख्या है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फोर का सी, उत्तर प्रदेश। अगला प्रश्न काफ़ी अच्छा प्रश्न पूछा था। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है, मतलब राइट मैच नहीं है वो बताना था। तो आर्टिकल two twenty two point one इसका राइट मैच था। आर्टिकल 22.1 में ये भी दिया गया है। तो इसका हम सही आंसर आपको बता देते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा डी, डी जो कि अनुच्छेद 22.2, जो अनुच्छेद 22.2 है ये रॉन्ग मैच था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद डी। तो ठीक है, तो फाइव का डी आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद राज्य विधानसभाओं में आंग्ला भारतीयों के प्रतिनिधित्व से संबंधित है? आंग्ला एंग्लो इंडियन से संबंधित कौन सा आर्टिकल है ये पूछा था। तो ये एवरेज टाइप का क्वेश्चन था, पर काफ़ी बच्चों के लिए ये दिक्कत वाला साबित हो गया। तो आपको बता दें कि इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, आर्टिकल 333, यानी कि अनुच्छेद 333 में एंग्लो इंडियन के बारे में जिक्र किया गया है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, यह किसने कहा कि न्यायिक सक्रियतावाद को न्यायिक जोखिमवाद नहीं होना चाहिए? न्यायिक सक्रियतावाद को न्यायिक जोखिमवाद नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों इस प्रश्न में डाउट है, इस प्रश्न में डाउट होने की वजह से हम इसका अभी सटीक आंसर नहीं बता सकते। इसका विश्लेषण आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में बाद में दिया जाएगा, जब इसका सटीक आंसर हमारे द्वारा पता कर लिया जाएगा। तो उसके बाद आपको टेलीग्राम चैनल में बता दिया जाएगा। तो सेवन का आंसर डाउटफुल है, इसीलिए हमने इसका आंसर अभी नहीं दे रहा हूँ। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा वाद जमींदार व्यवस्था से संबंधित है? निम्नलिखित में कौन सा वाद जमींदार व्यवस्था से संबंधित है? तो दोस्तों यह क्वेश्चन ही रॉन्ग है, इसका जो ऑप्शन है वह रॉन्ग ऑप्शन दिया गया है, जिससे कि यह क्वेश्चन के लिए आपको मार्क्स दिए जा सकते हैं या फिर इस क्वेश्चन को डिलीट किया जाएगा जेपीएससी के द्वारा। चलिए आगे प्रश्न के, इसको आपको ध्यान में नहीं देना है क्वेश्चन नंबर एट को। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, संघ लोक सेवा आयोग राज्य की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए सहमत हो सकता है। संघ लोक सेवा आयोग यानी कि यूपीएससी राज्य की आवश्यकताओं के लिए सहमत हो सकता है, तो इसका आपको सही आंसर देना है। तो आपको बता दें कि राष्ट्रपति की संतुष्टि संतुष्टि पर, राष्ट्रपति के अप्रूवल पर, अप्रूवल पर, प्रेसिडेंट के अप्रूवल पर और गवर्नर के रिक्वेस्ट पर, यानी कि राज्यपाल के रिक्वेस्ट पर और तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा? ए, राज्यपाल की मांग और राष्ट्रपति की संतुष्टि संतुष्टि पर। ठीक है, तो नाइन का क्या हो जाएगा? ए आंसर। तो अगले प्रश्न की ओर देखते हैं। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टेन, भारत में नियोजन के संबंध में संदर्भ में क्या सत्य है? भारत में नियोजन के संदर्भ में क्या सत्य है? तो आपको बता दें कि इसमें सारे ऑप्शन सही है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? डी, सभी सत्य है। क्या हो जाएगा? डी, सभी सत्य है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, democracy and development in India from socialism to pro business नामक पुस्तक के लेखक। यहाँ पे पुस्तक से पूछ दिया है कि इस पुस्तक के लेखक कौन है, तो इस आपको बता दें इस पुस्तक के लेखक, इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, अतुल कोहली। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी, अतुल कोहली। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, आप अगला प्रश्न देख रहे होंगे, देखिए इंग्लिश और हिंदी दोनों में आ रहे हैं, तो, तो अब दो इंग्लिश और हिंदी दोनों से देख के अपना मिला सकते हैं। सुशासन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? सुशासन के संदर्भ में, गुड गवर्नेंस के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य नहीं है, ये बताना है आपको। तो आपको बता दें कि इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा डी, धार्मिकता एवं भावुकता इसमें सत्य नहीं है। धार्मिकता एवं भावुकता गुड गवर्नेंस से के लिए सत्य नहीं है, ट्रू नहीं है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी।
अगला प्रश्न है, नगर पालिका का सदस्य चुने जाने के लिए कोई व्यक्ति निर्हित नहीं होगा, यानी कि डिस्क्वालीफाइड नहीं होगा। कोई कोई हिंदी में पढ़ रहे होंगे तो इसका अर्थ समझ में नहीं आया होगा, और इंग्लिश में पढ़ने से काफ़ी सिंपल हो जाता है कि डिस्क्वालीफाइड नहीं होगा। ये पूछा जा रहा है कि डिस्क्वालीफाइड नहीं होगा अगर नगर पालिका का सदस्य चुने जाने के लिए, इसलिए कभी-कभी आपको इंग्लिश में प्रश्न पढ़ने चाहिए। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा सी, 21 वर्ष की आयु सीमा पर। 21 वर्ष की आयु है तो आप नगर पालिका के सदस्य बन सकते हैं, नगर पालिका का चुनाव लड़ सकते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, 21 वर्ष की आयु सीमा पर। अगला प्रश्न है, पंचायतों की वित्तीय अवस्था का मूल्यांकन मूल्यांकन करने के लिए वित्त आयोग का गठन का प्राधिकार प्राधिकार किसको प्राप्त है? प्राधिकार किसको प्राप्त है? Financial position of panchayat, financial position of panchayat का गठन करने का प्राधिकार किसको प्राप्त है? तो आपको बता दें कि यहाँ पे पंचायत की बात हो रही है और पंचायत से रिलेटेड तो स्टेट का मैटर हो गया, तो पंचायत से रिलेटेड सब्जेक्ट स्टेट का मैटर हो गया, तो स्टेट का तो आप तो यहाँ पे दो ऑप्शन में ऐसे कंफर्म हो गए होंगे कि या आइदर भारत का राज्य का गवर्नर या आइदर राज्य का मुख्यमंत्री होगा। तो आपको बता दें इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा बी, राज्य के गवर्नर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी, राज्य के गवर्नर। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भारतीय राजकोषीय संघवादी व्यवस्था में संसाधनों का केंद्र द्वारा राज्यों का आवंटन किया जाता है। वर्तमान में निम्न में से कौन सा संसाधन के आवंटन का एक माध्यम नहीं है? संसाधन के आवंटन का एक माध्यम नहीं है, ये पूछा गया है। तो आपको बता दें इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा डी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? गाडगिल सूत्र के अंतर्गत योजना कार्यान्वयन के लिए स्थानांतरण। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आप एक एक करके मिलाते जा रहे होंगे, चेक करते जाइए और अंत में हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं, पेपर वन में आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। पेपर टू का आंसर की आपको जल्द उपलब्ध कराया जाएगा। इसी तरह सटीक आंसर के जरिए, सटीक आंसर के जरिए जल्दी फलदे में हम लोग जो मन किया सो आंसर बना के नहीं अपलोड करते हैं। आपके सामने हमें हमारा मकसद होता है कि सटीक आंसर दिया जाए ताकि आप एक वीडियो के ही माध्यम से अपना विश्लेषण करने में सक्षम हो सकें। ठीक है, तो चलिए अगला प्रश्न है सोलह, इसको हम डिस्कस कर रहे हैं।
अगला प्रश्न है, भारत में कर निर्दिष्टीकरण के संवैधानिक प्रावधानों के तहत निम्न में से कौन सा कर जो पूरी तरह से राज्यों द्वारा लगाया और वसूला जाता है, मतलब कंप्लीटली राज्यों द्वारा लगाया और वसूला जाता है, वैसा कर के बारे में बताना है। तो जीएसटी, जीएसटी दो प्रकार का होता है, एसजीएसटी और स्टेट जीएसटी और सेंट्रल जीएसटी। तो जीएसटी तो नहीं होगा, आयकर भी नहीं होगा, निगम कर भी नहीं होगा, तो इसका राइट आंसर हो जाता है लैंड रेवेन्यू, भू राजस्व में कम्प्लीटली स्टेट का इसमें ये रहता है, तो कम्प्लीटली स्टेट इसका वसूलता है। ठीक है, तो चलिए आगे प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं, अगले प्रश्नों की ओर। अगला प्रश्न है question number seventeen. Question number seventeen, केंद्रीय बजट में राजकोषीय घाटे का तात्पर्य होता है, यह आपसे पूछा जा रहा है। तो इस प्रश्न में हमारा डाउट है, इस प्रश्न में हमारा सी और डी ऑप्शन में डाउट है, मगर आइदर अगर आपको बोला जाए तो सी और डी में सी ज़्यादा रिलेटिवली सही दिख रहा है, तो इसलिए इस प्रश्न में डाउट है। इसीलिए इसको आपको अगर बाद में टेलीग्राम चैनल के माध्यम से या किसी अन्य सोर्स से आपके समक्ष पेश किया जाएगा। तो इसके लिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, भारत की दूसरी पंचवर्षीय योजना किनके द्वारा विकसित एक आर्थिक मॉडल पर आधारित थी? किनके द्वारा विकसित आर्थिक मॉडल पर आधारित थी भारत की दूसरी पंचवर्षीय योजना? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और काफ़ी बार एग्जामिनेशन में पूछा भी जा चुका है। तो आपको बता दें कि इस प्रश्न का सही उत्तर होगा बी, पीसी महा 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 महालानोबिस, पीसी महालानोबिस इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा क्रम सही है जिसमें दर्शित विकास के मापकों को प्रस्तावित किया गया है? निम्न में से कौन सा क्रम सही है जिसमें दर्शित विकास के मापकों को प्र, प्रस्तावित किया गया है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा बी, प्रति व्यक्ति आय, एच डी आई और पी क्यू एल आई, ये तीनों हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर देखते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में शीर्षक पंक्ति वाली मुद्रा मुद्रास्फीति आधारित है, मुद्रास्फीति आधारित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ट्वेंटी का बी, उपभोक्ता मूल्य सूचकांक संयुक्त CPIC, CPIC consumer price index combined. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बी। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं।
तो अगले प्रश्न 21 का नाम बता दें कि आपका वो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए हिमाचल प्रदेश। क्या हो जाएगा? ए हिमाचल प्रदेश। अगला प्रश्न आपको सामने है। अगला प्रश्न है question number twenty two. Question number twenty two, twenty two देखिए यह प्रश्न भी काफ़ी डाउटफुल रहा, काफ़ी डाउटफुल। ऐसे कितने प्रकार के कितने प्रश्न मिले जहाँ पे डाउटफुल की डाउट होने की जिक्र होता है, डाउट हो जाता है और काफ़ी हम लोग राय मशवरा अपने टीम के साथ करने के बाद भी उस प्रश्न में कुछ संशय रहता है। तो हम संशय वाले प्रश्नों को आपके खुले तौर पे बता देना चाहते हैं कि इसमें कुछ संशय है। तो आपको बता दें कि इस प्रश्न में कुछ संशय है, तो फिर भी अगर बोला जाए तो इस प्रश्न का सही उत्तर अगर बोला जाए तो इसमें बी ऑप्शन सही होने के सर्वाधिक चांसेस बनते हैं। तो अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 23, निम्न में से कौन सी एक संस्था ब्रेटन वुड संस्थानों से संबंधित नहीं? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न पूछा गया, ब्रेटन वुड संस्थानों इंस्टीट्यूशन से संबंधित नहीं है। तो आपको बता दें कि संयुक्त राष्ट्र इससे संबंधित नहीं है। काफ़ी अच्छा प्रश्न था, लेकिन क्वेश्चन का लेवल काफ़ी अच्छा रहा है, क्वेश्चन का लेवल काफ़ी अच्छा रहा है, इसीलिए कट ऑफ काफ़ी लो होने के चांसेस है। काफ़ी लो होने के चांसेस बोलने का मतलब है कि अगर आपके 110 दोनों पेपर मिला के 110 अगर अंक आ जाते हैं तो आप समझ सकते हैं कि आपके होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा होगी। चलिए अगले प्रश्न की ओर देखते हैं। यदि एक समय अंतराल में बाजारीय शक्ति द्वारा विनिमय, बाजारीय शक्ति द्वारा विनिमय दर 60 प्रति डॉलर से बदलकर पैंसठ प्रति डॉलर हो जाती है तो 60 प्रति डॉलर से बदलकर पैंसठ प्रति डॉलर हो जाती है तो क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रुपये का अधिमूल्यन होगा, रुपये का अधिमूल्यन होगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 24 का सी। अगला प्रश्न है, क्रोमोजोनल थ्योरी गुणसूत्रों की गुणसूत्रों की वंशागत सिद्धांत, गुणसूत्रों की वंशानुगत वंशागत सिद्धांत दिया था। तो गुणसूत्रों की वंशागत सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा D Sutton and Boveri, Sutton और बोवरी द्वारा दिया गया था गुणसूत्रों की वंशागत सिद्धांत। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 25 का डी।
तो अगला प्रश्न है हिग्स बोसोन, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। हिग्स बोसोन को इससे भी जाना जाता है, काफ़ी इजी प्रश्न है। हिग्स बोसोन, हिग्स बोसोन दो साइंटिस्ट द्वारा, दो साइंटिस्ट की थ्योरी पर आधारित है। एक जो इसमें कि इंडियन साइंटिस्ट है सत्येंद्र नाथ बोस, जिसके द्वारा बोसोन लगा, और हिग्स एक साइंटिस्ट है उनके द्वारा। तो इन दोनों के थ्योरी पर आधारित है। इसको एक और नाम से जाना जाता है गॉड पार्टिकल। हिग्स बोसोन को गॉड पार्टिकल के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए। अगला प्रश्न है 27। तो 27 में प्रकाश उत्सर्जक डायोड के कार्य करने का सिद्धांत है, मतलब एलईडी कौन से प्रिंसिपल पर वर्क करता है ये पूछा गया है। एलईडी कौन से प्रिंसिपल पर वर्क करता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, वैद्युत संदीप्ति। वैद्युत संदीप्ति प्रिंसिपल पर एलईडी वर्क करता है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विद्युत चुंबकीय तरंग का उदाहरण नहीं है? विद्युतीय चुंबकीय तरंग का उदाहरण नहीं है तो gamma x ray ultra visible infra micro radio, तो gamma x ray ultra visible infra micro radio, तो ये सारा आ गया, कौन सा नहीं आ रहा है? ए। तो सुपरसोनिक वेव इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये चुंबकीय इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का उदाहरण नहीं है, एग्जाम्पल नहीं है। अगला प्रश्न है, हवा में प्रकाश की चाल निर्भर करती है, जो speed of light air in depends on. तो आपको बता दें कि साउंड मीडियम में डिपेंड करता है, साउंड मीडियम में डिपेंड करता है, और ये जो लाइट होता है वो मीडियम में डिपेंड नहीं करता है। साथ ही वह टेम्परेचर, प्रेशर, डेंसिटी इन सभी में भी डिपेंड नहीं करता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? It is independent of pressure, temperature and density. इसका राइट आंसर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, which is not insect. Insect नहीं है तो मकड़ी आपको बता दें कि ये इंसेक्ट का नहीं है। अगला क्वेश्चन है, क्वांटम सूचना का मूल मात्रक क्या है? Basic unit of quantum information. तो आपको बता दें क्यूबाइट, जो ऑप्शन ए है क्यूबाइट, इसका राइट आंसर है। आप देखे होंगे कि काफ़ी चैनलों द्वारा बाइट या फिर बीट ऑप्शन को राइट किया गया है, तो नहीं, क्यूबाइट इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, मेद संग संगणना सेवा सम्मिलित है नहीं करती है, तो इस 32 का राइट आंसर हो जाएगा डी। क्या हो जाएगा इसका right answer? D, allotment of electromagnetic spectrum. जो cloud computing service does not include. काफ़ी कोई कोई सेक्शन में तो काफ़ी ऐसे प्रश्न पूछे गए हैं जो कि अगर कोई उसमें डीपली नॉलेज नहीं रखता हो तो उसके लिए बनाना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा, जिससे कि यह प्रश्न।
अगला प्रश्न है, फैक्स एंड इलेक्ट्रॉनिक मेल प्रेषण में प्रयुक्त सूचना संकेत का रूप है। तो आपको बता दें कि जो 33 क्वेश्चन है इसका राइट आंसर हो जाएगा C, analogue and digital signal both. Analogue और डिजिटल सिग्नल दोनों इसमें यूज होते हैं, प्रयुक्त होते हैं। अगला प्रश्न है, पौधे द्वारा ली जाने वाली नाइट्रोजन का रूप है, मतलब कि nitrogen is taken by plant in the form of, मतलब नाइट्रोजन किस फॉर्म में प्लांट द्वारा लिया जाता है। तो आपको बता दें कि नाइट्रोजन होता है जो कि सॉइल द्वारा पौधा पौधा लेते हैं, सॉइल द्वारा पौधा लेते हैं तो वह नाइट्रेट फॉर्म में लेते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, नाइट्रेट। तो कभी-कभी आपसे पूछा जाएगा कि नाइट्रोजन, जैसे कि यही प्रश्न अगर किसी एग्जाम में पूछा जाएगा कि पौधे नाइट्रोजन किस रूप में लेते हैं, एयर से डायरेक्ट लेते हैं या फिर सॉइल से लेते हैं, वाटर से लेते हैं, तो भी आपको कंफ्यूजन होगा। तो आपको बता दें कि सॉइल से लेते हैं और नाइट्रेट फॉर्म में लेते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है, मूंगफली का अत्यधिक हानिकारक रोग है, डेडली डिजीज ऑफ ग्राउंडनट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 35 का ए, टिक्का, ठीक है। अगला है, मक्का, आलू, गन्ना मूंग फसल का चक्र उदाहरण है। मूल फसल का रोटेशन यहाँ पे पूछा है, तो आपको बता दें कि ये रोटेशन होता है 2 ईयर का। कितने का होता है? 2 ईयर का। तो 36 का बी आंसर हो जाएगा 2 ईयर्स। नेक्स्ट प्रश्न है, Botanical name of macaroni wheat. यहाँ पे वीट नहीं, मैक्रोनी वीट का बॉटनिकल नेम यानी कि साइंटिफिक नेम पूछा गया है आपसे। तो आपको बता दें कि 37 का डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा right answer? Triticum durum, Triticum, Triticum durum इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रथम शाकनाशी का विश्व में उत्पादन, प्रथम शाकनाशी herbicide produce in the world, first herbicide produce in the world is, ये पूछा गया है। तो इसका राइट आंसर आपको बता दें कि ए होगा two four D, two four D इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत में विदेशों से बहुया बहुयात में निर्यात की जाने वाली आम की कौन सी प्रजाति है? कौन सा प्रजाति आम का मोस्टली एक्सपोर्टेड होता है, इंडिया से एक्सपोर्ट होता है इंडिया से। तो आपको बता दें इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ए, अल्फांसो। अल्फांसो आम की वह प्रजाति है जो मोस्टली एक्सपोर्टेड होती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, मुगलों के समय झारखंड का प्रदेश के नाम से जाना जाता था। तो काफ़ी बार पूछा गया प्रश्न है और काफ़ी इजी प्रश्न है। कुकरा खुखरा, कुकरा खुखरा से आप जानते हैं कि मुगलों के मुगल काल के दौरान झारखंड इस क्षेत्र को कुकरा या खुखरा कहा जाता था। तो इस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए, कुकरा।
अगला प्रश्न है, अंग्रेजों का झारखंड में सर्वप्रथम प्रवेश किस क्षेत्र से हुआ था? तो आपको बता दें कि सिंहभूम क्षेत्र से अंग्रेजों का झारखंड में प्रवेश हुआ था। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी, सिंहभूम। भूमि विद्रोह के नेता कौन था? भूमि विद्रोह का नेता, तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन पूछ लिया। भूमि विद्रोह का नेता कौन था? तो गंगा नारायण। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए, गंगा नारायण। अगला प्रश्न है, आदिवासी का, आदिवासियों का निवास स्थल टंडा के नाम से जाना जाता है। आदिवासियों का निवास स्थल टंडा किस नाम से जाना जाता है? किस आदिवासियों का निवास स्थल टंडा के नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, बिरहोर। नेक्स्ट प्रश्न है, आदिवासियों में विधवा पुनर्विवाह को मैयारी कहा जाता है। मैयारी किस आदिवासियों में विधवा पुनर्, तो यह प्रश्न डाउटफुल था, इसीलिए हम इसका जिक्र अभी नहीं करना चाहेंगे। जब ये क्लियर हो जाएगा तो आपके सामने इसका राइट आंसर बता दिया जाएगा। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। धुमकुरिया का क्या तात्पर्य है? काफ़ी सिंपल है, पिछला बार भी जेपीएससी में धुमकुरिया से रिलेटेड प्रश्न पूछा गया था कि किस जनजाति से संबंधित है, तो जिसमें कि उरांव जनजाति से संबंधित था आंसर, और इसमें पूछा गया कि धुमकुरिया से क्या तात्पर्य है, तो ये उरांव जनजाति की युवा गृह है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 45 का सी, युवा गृह। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पर्व से पहाड़ी खरिया की आर्थिक स्थिति उजागर होती है? निम्नलिखित में से किस पर्व से पहाड़ी खरिया की आर्थिक स्थिति उजागर होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, जेठ नावा खिया। ठीक है, अगला प्रश्न है, पालाकोट की गुफाएं अवस्थित है। काफ़ी सिंपल प्रश्न भी पूछा गया है कभी कहीं कहीं। झारखंड के प्रश्न मुख्यतः सामान्यतः मतलब पेपर वन में अच्छे थे, झारखंड के जो रिलेटेड प्रश्न थे वह सामान्यतः अच्छे थे। तो इस प्रश्न का जवाब देना कि पालाकोट की गुफाएं अवस्थित है, तो आपको बता दें कि यह गुमला में अवस्थित है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी, गुमला। अगला प्रश्न है, लोहा गलाना आदिवासियों का एक पारंपरिक पेशा है। तो काफ़ी बार इस प्रश्न को आपने काफ़ी बुकों में पढ़ा होगा, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी, असुर। असुरों का लोहा गलाना पारंपरिक पेशा था। अगला प्रश्न है, निम्नांकित स्थानों में से किसे मंदिरों का नगर के रूप में जाना जाता है? किसे मंदिरों का नगर के रूप में जाना जाता है? विलेज ऑफ टेम्पल किसे कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, मलूटी को विलेज ऑफ टेम्पल कहा जाता है। अगला प्रश्न है, कैलाश पर्वत निम्न में से किस क्षेत्र में अवस्थित है? कैलाश पर्वत किस क्षेत्र में अवस्थित है? तिब्बत में अवस्थित है कैलाश पर्वत। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, तिब्बत।
अगला प्रश्न है, विश्व में सर्वाधिक समस्यात्मक जलीय घास फूस है। सर्वाधिक समस्यात्मक जलीय घास फूस है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, इच्छोनिरिया, इच्छोनिरिया। अगला प्रश्न है, निम्न में से पूरा परमाणुवीय बिजली घर और राज्य का कौन सा मेल गलत है? इसमें कौन सा मेल गलत है? न्यूक्लियर पावर प्लांट और उसका स्टेट के साथ जोड़ा गया है, मेल किया गया है, उसमें बताना कि कौन सा रॉन्ग है। तो आपको बता दें कि इसमें दो जो ऑप्शन दिया गया है, कलपक्कम, कैगा, तो आपको बता दें कि कैगा कर्नाटक में है। कहाँ पे है? कैगा कर्नाटक में, तो ये भी ऑप्शन गलत है। और एक है कलपक्कम, कलपक्कम कहाँ पे है? तमिलनाडु में है, तो ये भी गलत है। तो आपको बी और सी दोनों आंसर हो जाते हैं, इसलिए हमको लगता है ये प्रश्न डिलीटेड प्रश्न होगा, ये रॉन्ग प्रश्न हो गया, ठीक है, क्योंकि इसमें दो ऑप्शन सही हो रहे हैं। अगला प्रश्न है, वंशागत संपत्ति के बिक्री पर कर लगता है। वंशागत संपत्ति के बिक्री पर कौन सा कर लगता है? तो राइट आंसर हो जाएगा पूंजी लाभ कर, कैपिटल गेन टैक्स लगता है, जो कि आपका कैपिटल है, वह देखिए जो कैपिटल है आपका प्रॉपर्टी और कैपिटल है, तो उसमें कैपिटल गेन टैक्स ही लगेगा। तो थोड़ा सा कॉन्सेप्ट होने पर आप इसका सही जवाब दे सकते थे। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा शास्त्रीय नृत्य अपने वर्तमान स्वरूप में मुगल परंपरा से प्रभावित है? कौन सा शास्त्रीय नृत्य वर्तमान स्वरूप में मुगल परंपरा से प्रभावित है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा सी, कथक। कथक इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा सर्वाधिक घरेलू रासायनिक प्रदूषण का कारण है? तो सर्वाधिक घरेलू प्रदूषण का कारण क्या है? तो कोयले का जलना, कोयले का जलना, तो यह सर्वाधिक घरेलू रासायनिक प्रदूषण है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी, कोयले का जलना। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन लौह धातु का एक अयस्क है? आयरन मिनरल्स का बात कर रहा है, तो आपको बता दें हेमेटाइट इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो 56 का राइट आंसर हो जाएगा ए, हेमेटाइट। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी शहरी जीवन की विशेषता नहीं है? निम्न में से कौन सी शहरी जीवन की विशेषता नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अनौपचारिक संबंध, अनौपचारिक संबंध। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले 26 जनवरी को क्या कहा जाता था? इसको काफ़ी तरीके से विभिन्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं ये प्रश्न। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पूर्ण स्वराज दिवस। पूर्ण स्वराज दिवस, जो पूर्ण स्वराज दिवस लाहौर अधिवेशन में ये पूर्ण स्वराज दिवस मनाने का ये किया गया था 26 जनवरी को प्रत्येक वर्ष। तो 26 जनवरी को उससे पहले क्या कहा जाता था? पूर्ण स्वराज दिवस कहा जाता था, ठीक है।
तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किन्हें भारतीय के अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक माना जाता है? भारतीय अंतरिक्ष कार्यक्रम का जनक माना जाता है। इसमें को, कोई कोई एपीजे अब्दुल कलाम से कंफ्यूज हो जाता है, तो ये मिसाइल मैन है, इंडिया के मिसाइल मैन है, आपको इसमें कंफ्यूजन नहीं करना है। डी इसका राइट आंसर होगा विक्रम साराभाई। ठीक है, अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारत में दूसरी सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? काफ़ी कंफ्यूजन होता है छात्रों के बीच कि सबसे बड़ी जनजाति कौन है, तो आपको बता दें कि भील ये फर्स्ट नंबर में है, सेकेंड नंबर में आएगा गोंड और थर्ड नंबर में आएगा संथाल, जो कि झारखंड क्षेत्र में भी के निवासी हैं। तो फर्स्ट में क्या है भील, सेकेंड में गोंड और थर्ड में संथाल। तो इसमें दूसरा सबसे बड़ी जनजाति पूछा है और यही पहला भी पूछा गया है, तो आगे मिलेगा पहला। तो पहला में क्या आ जाएगा भील, सेकेंड में क्या आएगा गोंड। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका गोंड। अगला प्रश्न है, निम्न में से किन्हें 2019 में कुश्ती में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया था? राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार कुश्ती में, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी बजरंग पुनिया। बजरंग पुनिया को कुश्ती में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है। अगला प्रश्न है, संयुक्त राष्ट्र द्वारा मानव अधिकारों की विश्वव्यापी घोषणा को कब अपनाया गया था? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ए दस दिसंबर, दस दिसंबर 1948 को इसे अपनाया गया था। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए दस दिसंबर 1948। अगला प्रश्न है, ब्रिटिश प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल को ने नोबेल पुरस्कार जीता था। तो इसमें काफ़ी कंफ्यूजन हो जाता है, सब सोच रहे होंगे या फिर मैक्सिमम छात्रों को देखा गया कि वो सोच रहे थे शांति के लिए, पर इसका आंसर क्या होगा? साहित्य के लिए, उनको लिटरेचर में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। निम्नलिखित में निम्नलिखित भारत के राज्यों में से कौन सा राज्य सर्वाधिक वनाच्छिद है? मतलब highest forest density, highest forest density किस राज्य में, किस स्टेट में है, ये आपको बताना है। तो आपको बता दें कि 64 का क्या हो जाएगा, सी आंसर सही हो जाएगा। मिजोरम में हाईएस्ट फॉरेस्ट डेंसिटी है, तो मिजोरम इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत के प्रधानमंत्री द्वारा शुरू की गई रोरो फेरी किन दो स्थानों को जोड़ती है? रोरो फेरी किन दो स्थानों को जोड़ती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए घोंघा और दाहेज, घोंघा और दाहेज को जोड़ती है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा आपदा के बाद का उपाय है? आपदा के बाद का उपाय है तो पूर्व चेतावनी, पूर्व चेतावनी आपदा के बाद थोड़े दिया जाएगा, आपदा से पहले दिया जाएगा। क्षेत्रीकरण, पुनर्निर्माण या योजना और नीतियाँ। तो आप ये दोनों में तो पूरी तरह कंफर्म हो जाएंगे कि ये दोनों तो नहीं होने जा रहा है, क्षेत्रीकरण भी नहीं होने जा रहा है। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पुनर्निर्माण। आपदा के बाद पुनर्निर्माण रिकंस्ट्रक्शन का काम किया जाता है, तो आपदा के बाद का उपाय है सी पुनर्निर्माण। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है 67, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के प्रारूप को किस दिन स्वीकार किया गया था? भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के प्रारूप को किस दिन स्वीकार किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। अगला प्रश्न है, भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का वर्तमान अध्यक्ष कौन है? भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो आपको बता दें कि भारतीय राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का वर्तमान अध्यक्ष कौन है? अरुण कुमार मिश्र। अरुण कुमार मिश्र इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं। और आप देख सकते हैं कि ऑप्शन में कहीं अरुण कुमार मिश्र ऑप्शन ही में नहीं है। आपको बता दें कि H L Dutt, H L Dattu जो यहाँ पे ऑप्शन में दिया गया है, ये 2020 तक, 2 दिसंबर 2020 तक भारतीय राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष थे। तो ये तो 2020 के अध्यक्ष थे, पूर्व अध्यक्ष थे, तो ये ऑप्शन भी सही नहीं होगा। तो ये प्रश्न रॉन्ग प्रश्न है, इसके ऑप्शन रॉन्ग दिए गए हैं। इसका राइट आंसर ऑप्शन होता अरुण कुमार मिश्र, जो कि ऑप्शन ही में नहीं है। तो इस प्रश्न को डिलीट करना पड़ेगा जेपीएससी द्वारा, या इसके नंबर सभी को मिल जाएंगे। अगला प्रश्न है जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और छात्रों के बीच काफ़ी कंफ्यूजन वाला प्रश्न है। सभी छात्रों को लगता है कि यह प्रश्न सही है, पर वे गलत हो सकते हैं। देखिए, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन कब हुआ था? राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण, यहाँ पे एनडीएमए, एनडीएमए का गठन पूछ रहा है। और सभी को क्या सोच रहे हैं मैक्सिमम छात्रों के बीच, और काफ़ी अच्छे अच्छे यूट्यूब चैनल उन्होंने कहा है कि 2005 इसका राइट आंसर होगा, जो कि बिल्कुल गलत है। 25 दिसंबर, ध्यान से सुनिएगा, 25 दिसंबर 2005, 25 दिसंबर 2005 को राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम लाया गया था। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन अधिनियम पारित हुआ था 25 दिसंबर 2005 को। और इस अधिनियम के धारा तीन के एक के तहत, अधिनियम, इस अधिनियम के धारा तीन एक के तहत एनडीएमए का गठन कब हुआ था? 2006 ईस्वी में हुआ था। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा बी, 2006 ईस्वी। ध्यान में रखिएगा, इस अधिनियम, जो अधिनियम 2005 में पारित हुआ था, उस अधिनियम के आधार पर राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण का गठन हुआ था। समझ गए, उसके आधार पर गठन हुआ था और वो गठन 2006 ईस्वी में हुआ था। तो इसका राइट आंसर 2005 नहीं 2006 होगा। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। भारत में वायु परिवहन कब प्रारंभ हुआ था? भारत में वायु परिवहन कब प्रारंभ हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, 1911 ईस्वी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते तो टोटा जनजाति टोटा जनजाति मुख्यतः कहाँ निवास करती है? टोटा जनजाति मुख्यतः कहाँ निवास करती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये तमिलनाडु। तो तमिलनाडु इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला, भारत में उचित पारिस्थितिकी संतुलन बनाए रखने के लिए कितनी भूमि वनाच्छादित होने का सिफारिश की गई है? तो आपको बता दें, आप पढ़े भी होंगे, इसका राइट आंसर हो जाएगा तैंतीस प्रतिशत। तो दोस्तों अगला प्रश्न है, किस राज्य में सौर ऊर्जा के विकास की सर्वाधिक क्षमता है? किस राज्य में सौर ऊर्जा के विकास की सर्वाधिक क्षमता? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए राजस्थान। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस परमाणु ऊर्जा संयंत्र की स्थाप-, स्थापित क्षमता सर्वाधिक है? किस plant has largest installed capacity, atomic power plant has largest installed capacity? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए तारापुर। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए तारापुर। अगला प्रश्न है, भारत में सर्वाधिक जनजाति कौन सी है, मतलब लार्जेस्ट ट्राइब्स कौन है इंडिया में? तो आपको बताए थे कि भील जो कि फर्स्ट नंबर में है, सेकंड नंबर में गोंड और थर्ड नंबर में है संथाल। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए भील। अगला प्रश्न है, भारत के किस राज्य में सड़कों का घनत्व सर्वाधिक है? रोड का डेंसिटी सर्वाधिक है किस राज्य में? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा सी केरल। अगला प्रश्न है, भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? भारतीय चारागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा सी झांसी में। अगला प्रश्न है, भारत का बृहत्तम प्राकृतिक बंदरगाह कौन सा है? भारत का बृहत्तम यानी कि लार्जेस्ट नेचुरल पोर्ट कौन सा है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए मुंबई। अगला प्रश्न है, हिंदी के पश्चात कौन सी भारतीय भाषा विश्व में सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा है? इसमें भी काफ़ी यूट्यूब चैनल दोनों द्वारा तमिल ऑप्शन को राइट कह दिया गया है। तो आपको बता दें कि तमिल ऑप्शन टॉप टेन विश्व में सबसे ज़्यादा बोले जाने वाली भाषा के भी अंतर्गत नहीं आती है। बंगाली जो कि विश्व में दस टॉप टेन सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भाषा के अंतर्गत आती है, सातवें नंबर में आती है शायद, और ये हम कंफर्म नहीं है, और पाँचवें नंबर में और हिंदी आती है। तो आपको बता दें कि हिंदी के बाद कौन सी इंडियन लैंग्वेज जो विश्व में सबसे अधिक बोली जाती है, तो वो होगा बंगाली। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी बंगाली। अगला प्रश्न है, मौर्य साम्राज्य के पेशे पेशावर के निकट उत्तर पश्चिम भाग में अशोक के शिलालेख। तो आपको यहाँ पे कंफ्यूजन होगा कि अशोक के शिलालेख ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं, मैक्सिमम शिलालेख जो ब्राह्मी लिपि में लिखे गए हैं, मगर उत्तर पश्चिम जो कि नॉर्थ वेस्टर्न साइड है उसके शिलालेख खरोष्टी लिपि में लिखे गए हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए खरोष्टी लिपि।
अगला प्रश्न है, चा, चार्वाक का दार्शनिक प्रणाली क्या है? तो चार्वाक दार्शनिक प्रणाली, इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा बी, लोकायत प्रणाली भी कहलाती है। चार्वाक दार्शनिक प्रणाली लोकायत प्रणाली भी कहलाती थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित को काल कालक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए। तो आपको बता दें कि सबसे पहले सातवाहन आता है। सबसे पहले दक्कन के क्षेत्र की बात हो रही है, सातवाहन, उसके बाद वाकाटक, उसी क्षेत्र में जहाँ पे जिस दक्कन के क्षेत्र में सातवाहनों का राज्य था वहीं पे वाकाटक का राज्य बनता, फिर चालुक्य। तो वो अरेंजमेंट क्या हो जाएगा, ए बी सी। तो ए, इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, ए बी सी। ठीक है। अगला प्रश्न है, पूर्वी भारत में प्रमुख भारतीय रोमन व्यापारिक स्थान है। पूर्वी भारत में प्रमुख रोमन भारतीय रोमन व्यापारिक स्थान है। तो आपको बता दें कि पूर्वी भारत में Arikamedu Indian Roman trading station के रूप में प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, जिस प्रकार कलहन की राजतरंगिणी, कलहन द्वारा लिखी गई राजतरंगिणी, तो उसी प्रकार गौंड वाहो किनके द्वारा लिखी गई है? गौंड गौडा वाहो। तो आपको बताना इस प्रश्न का सही उत्तर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, वाक्पति द्वारा। तो वाक्पति द्वारा यह लिखा गया है। अगला प्रश्न है, शैव संतों के लेखन के संग्रह को पांचवा वेद भी समझा जाता है। शैव संतों के लेखन के संग्रह को पांचवा, तो उपरोक्त संग्रह का क्या नाम है? तो इसे आपसे पूछा जा रहा है कि उपरोक्त संग्रह का क्या नाम है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तिरुमुराय, तिरुमुराय। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित राज्यों में से दो भाइयों हरिहर तथा बुक्का ने किसकी स्थापना की थी, किस साम्राज्य की स्थापना की थी? काफी इजी प्रश्न था ये। हरिहर और बुक्का किस साम्राज्य की स्थापना की है? तो विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। अगला प्रश्न है, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद तथा ढाई दिन का झोंपड़ा क्रमशः स्थित है। तो कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद ये दिल्ली में है और दो ढाई दिन का झोपड़ा है ये अजमेर में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए, दिल्ली एवं अजमेर। अगला प्रश्न है, मध्यकाल की सरकार एक समग्र संरचना थी, ये विलय था। मध्यकाल की सरकार एक समग्र संरचना थी, यह विलय था। तो आपको बता दें इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा डी, फारस, अरब, तुर्क, मंगोल और भारतीय तत्व, ये सभी का विलय मध्यकाल में था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी। अगला प्रश्न है, विशिष्ट अद्वैत सिद्धांत के संस्थापक कौन थे? विशिष्ट अद्वैत सिद्धांत के संस्थापक कौन थे, यह पूछा जा रहा है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, रामानुजाचार्य। रामानुजाचार्य इसके राइट आंसर होंगे।
अगला प्रश्न है, भू राजस्व की अस्थायी बंदोबस्त एवं रैयतवारी प्रणाली क्रमशः शुरू की गई। तो आपको बता दें कि अस्थायी बंदोबस्त ये बंगाल के क्षेत्र में शुरू किया गया था, लागू किया गया था, और ये रैयतवारी प्रणाली ये मद्रास के क्षेत्र में लागू किया गया था। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी, बंगाल तथा मद्रास। ठीक है, अगला प्रश्न है, आधुनिक भारत के इतिहास की निम्नलिखित घटनाओं को कालक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए। कालक्रम अनुसार व्यवस्थित कीजिए। पहला है स्वदेशी मूवमेंट जो कि 1905 को हुआ था, लखनऊ समझौता 1916, माले मुंटो सुधार 1909 और अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना 1906। तो क्या हो जाएगा? ए, उसके बाद डी, उसके बाद सी और उसके बाद बी, और ये ऑप्शन में नहीं है। ये जो राइट आंसर होगा ये ऑप्शन में नहीं देखने को मिलता है, इसलिए इसका ये क्वेश्चन का ऑप्शन रॉन्ग हो गया, तो यह प्रश्न गलत हो गया। तो ये रॉन्ग इसका ऑप्शन हो है, इसलिए यह प्रश्न गलत है। इसका नंबर सभी को बराबर रूप से दिया जाएगा या फिर डिलीट किया जाएगा इस प्रश्न को। अगला प्रश्न है, प्रथम भारतीय शिक्षा आयोग की नियुक्ति किसने और किस वर्ष की थी? प्रथम भारतीय शिक्षा आयोग की नियुक्ति किसने और किस वर्ष की थी? तो आपको बता दें कि लॉर्ड रिपन ने वर्ष उन्नीस सौ बिरासी में। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी, लॉर्ड रिपन ने वर्ष उन्नीस अठारह सौ बिरासी में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने ब्रिटिश भारतीय में प्रांतीय स्वायत्तता शुरू की थी? प्रांतीय स्वायत्तता किनके द्वारा शुरू की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, भारत सरकार अधिनियम द्वारा शुरू हुई थी, भारत सरकार अधिनियम 1935 द्वारा। तो अगला प्रश्न की ओर देखते हैं, भारत में प्रिंटिंग प्रेस किसने और कब शुरू की? भारत में प्रिंटिंग प्रेस किसने और कब शुरू की? तो आपको बता दें पुर्तगालियों ने प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत की थी, पुर्तगालियों ने प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत की थी, मगर 1556 डेट होना चाहिए यहाँ पे, 1550 है। फिर भी अगर सबसे सच, मतलब सबसे रिलेटेड सबसे सही आंसर कहा जाए तो इसका राइट आंसर बी होगा। तो 94 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी। अगला प्रश्न है 95, निम्न में से कौन सा भारतीय राज्य भूटान के साथ सीमा नहीं बांटता है? तो बिहार नेपाल के साथ सीमा बांटता है पर भूटान के साथ नहीं, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी, बिहार। अगला प्रश्न है, निम्न में से भारत के किस भाग में प्रवाल द्वीप पाए जाते हैं? तो आपको बता दें कि भारत का जो लक्षद्वीप है, लक्षद्वीप यह प्रवाल द्वीपों से बना है, प्रवाल द्वीप से बना है, तो यह प्रवाल द्वीप से बना है, इसको आपको ध्यान में रखना भी चाहिए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी, लक्षद्वीप।
अगला प्रश्न है, भारतीय उपग्रह श्रृंखला इनसेट एक उदाहरण है। तो इनसेट उदाहरण है, इनसेट जो उपग्रह है यह किस प्रकार का उपग्रह था? तो यह मौसम विज्ञान संबंधित उपग्रह था, मेट्रोलॉजिकल सैटेलाइट था। तो ये काफ़ी सिंपल प्रश्न था। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा विशेष लक्षण नर्मदा नदी के लिए उपयुक्त है? ये काफ़ी अच्छा प्रश्न पूछा गया। निम्न में से कौन सा विशेष लक्षण नर्मदा नदी के लिए उपयुक्त है? तो इस प्रश्न का सही उत्तर देना है तो आपको बता दें इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, संरचनात्मक मूल। अगला प्रश्न है, भारत में से किस तटीय प्रदेश में उत्तर पूर्वी मानसून से वर्षा होती है? किस तटीय प्रदेश से उत्तर पूर्वी मानसून से वर्षा होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, कोरोमंडल तट। कोरोमंडल तट इसका राइट आंसर हो जाएगा। काफ़ी अच्छा प्रश्न था। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है और इस वीडियो का अंतिम भी प्रश्न है इस क्वेश्चन का कि निम्न में से कौन सा कथन पृथ्वी की गति के संदर्भ में सत्य है? पृथ्वी अपनी धुरी पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूर्णन करता है, पश्चिम से पूर्व की ओर तो घूर्णन करता है, ये तो सही बता रहा है, जिसके कारण मौसम का परिवर्तन होता है, गलत, जिसके कारण दिन रात का परिवर्तन होता है, इसलिए स्टेटमेंट वन गलत है। पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने के कारण धरती पर दिन रात घटित होते हैं। पृथ्वी के सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाता है जिसके कारण मौसम परिवर्तन होता है, मतलब दोनों का स्टेटमेंट को चेंज कर दिया है तो दोनों गलत हो जाएगा, इसीलिए वन और टू दोनों असत्य है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी, वन और टू दोनों असत्य है। तो दोस्तों हमने सौ प्रश्नों को अच्छे से सटीक तरीके से विश्लेषण किया। अब आपका, आप अपना नंबर बताइए कि आपका कितना प्रश्न सही हो रहा है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए, जिससे कि हम आकलन कर सकें कि मैक्सिमम बच्चों ने कितने रेंज के बीच प्रश्नों सही किया है, तो जिससे कि कटअप तैयार करने में, कटअप का आकलन करने में हमें आसानी होगी और जिससे कि आपको भी फायदा होगा। तो कमेंट सेक्शन पर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और जितने भी प्रश्न डाउटफुल हैं उसको हम डिटेल से उसके लिए भी अलग से वीडियो बनाएंगे और उसको बताएंगे। इतने प्रश्न में आपको बता, और कुछ प्रश्न जैसे कि तीन प्रश्न गलत भी हैं, तीन प्रश्न रॉन्ग भी हैं, जिसके लिए जेपीएससी द्वारा आ, सभी को चाहे इधर उस प्रश्न के नंबर दिए जाएंगे या प्रश्न को डिलीट किया जाएगा। ठीक है, तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। धन्यवाद।